इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो इसमें हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है कि कौन सी हमारी अपरिमेय संख्या होगी। ये आप तभी बता पाएंगे जब आपको पता होगा कि हमारी परिमेय संख्या क्या होती है और अपरिमेय संख्या क्या होती है। अगर ये आपको पता होगा तो आपको क्वेश्चन को रटने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, बस आपको ये पता होना चाहिए। तो ये मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। बस आप इन चारों ऑप्शन को ध्यान रखना। अब देखते हैं हम इसमें आगे। तो यहाँ पर आपको सामने दिख ही रहा होगा कि परिमेय संख्या हमारी क्या होती है। परिमेय संख्या वो संख्याएं होती है जिनको हम p अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं, वो हमारी क्या होंगी, परिमेय संख्याएं हो जाएंगी। जैसे दो बटे तीन, चार बटे पाँच, ऐसी जितनी भी संख्याएं जिनको हम p अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं वो हमारी हो जाएंगी परिमेय संख्याएं। अब यहाँ पर हमें देखना है कि अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं जिनको हम p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। जैसे हमारी जितनी भी रूट वाली संख्याएं हैं वो हमारी क्या हो जाएंगी, अपरिमेय संख्या हो जाएंगी, क्योंकि हम उनको p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। अगर आपको पहले से पता था तो भी ठीक है, अगर आपको नहीं पता था तो आप यहाँ से अब नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब एक एक करके जो हमें ऊपर ऑप्शन दे रखे हैं उन ऑप्शंस में हम पता लगाएंगे कि कौन सा ऑप्शन हमारा अपरिमेय संख्या है, वो देखते हैं हम आगे। जैसे आपको ध्यान होगा कि पहले ऑप्शन में हमें दे रखा था अंडर रूट सोलह, तो अंडर रूट सोलह को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि अंडर रूट में फोर इंटू फोर आ जाएगा और यहाँ से हमारा एक फोर बाहर आ जाएगा, यानी कि अंडर रूट सोलह की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, फोर। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो हमारा चार आया है इसको हम p अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो इसको हम p अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर आ जाएगा चार बटे एक, यानी कि अगर हम एक से चार पर भाग करें तब भी हमारा चार आ जाएगा, या फिर हम इसको लिख सकते हैं आठ बटे दो, यहाँ से हम दो से आठ को काट देंगे चार बार तब भी हमारा चार आ जाएगा, या फिर हम लिख सकते हैं सोलह बटे चार, चार चौक सोलह हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो हमारे पास अंडर रूट सोलह है उसको हम p अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। वो आपको यहाँ पर समझ में आ ही चुका होगा, यानी कि ये हमारा अपरिमेय संख्या नहीं है, ये हमारा परिमेय संख्या है, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। अब देखते हैं हम इसके थर्ड वाले ऑप्शन को। थर्ड वाले ऑप्शन में हमें दे रखा है सोलह बटे पाँच, तो ये हमारा खुद ही p अपॉन क्यू की फॉर्म में है, तो ये भी हमारा अपरिमेय संख्या नहीं होगा। अब देखते हैं हम इसके बचे हुए ऑप्शन को।
यह हमारा चौथा ऑप्शन 0.75। अब इसको देखते हैं कि हम इसको p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते। तो हम 0.75 को पिछहत्तर बटे सौ के रूप में लिख सकते हैं। अगर हम यहाँ पर 100 से 75 पर भाग करेंगे तो यहाँ पर हमारा 0.75 आ जाएगा, यानी कि हम इसको भी p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये भी हमारा अपरिमेय संख्या नहीं होगा, ठीक है। अब देखते हैं हम इसके दूसरे वाले ऑप्शन को। यहाँ पर हमें दे रखा है अंडर रूट फाइव। अब अंडर रूट फाइव है तो हम इसको p अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, तो ये हमारी एक अपरिमेय संख्या हो जाएगी, ठीक है। और हमें क्वेश्चन में ही दे रखा था कि निम्नलिखित में से कौन सी हमारी अपरिमेय संख्या होगी, तो जो हमें सेकंड ऑप्शन में दे रखा है अंडर रूट फाइव, वो हमारी एक अपरिमेय संख्या हो जाएगी और यही इसका आंसर भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब आपको एग्जाम में लिख करके नहीं आना है, ठीक है। जो आपको एग्जाम में क्वेश्चन दे रखा होगा उसमें चार ऑप्शन दे रखे होंगे, बस आपको उसमें से देखना है कि आपका कौन सा वाला ऑप्शन सही है। वहां पर आपको लिख देना है उत्तर और वहां पर लिख देना है आपको आगे कि आता है जो आपका सेकंड वाला विकल्प है वो क्या है आपका सही है, ठीक है। आपको ये सब कैलकुलेशन वहां पर नहीं कर कर दिखानी है, ये बस मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पर बता दिया है, ठीक है, जिससे आपको रटना ना पड़े कि हमारा अपरिमेय संख्या क्या होता है और परिमेय संख्या क्या होता है। आप उसको समझकर इसी तरह के अगर कोई और भी क्वेश्चन आता है तो आप उसको करके आ सकें, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चन देखना चाहते हो तो इसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना, जिससे क्या है मैं जब भी किसी भी तरीके के बहुविकल्पीय क्वेश्चन, चाहे वो एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों या फिर चार या पांच नंबर वाले हों, किसी भी तरह के क्वेश्चन के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें बताएं कि ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल थी या नहीं थी, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें।